हाय दोस्तों, नमस्कार and welcome back to my channel house wife creativity Rajseema. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। सो दोस्तों, आज का जो ब्लॉग है दीदी का जो है विलेज लाइफ का ब्लॉग, मॉर्निंग का ये रूटीन है नौ से लेकर के ग्यारह बजे तक का। सुबह का ब्रेकफास्ट बन चुका है और इसके बाद घर की हो रही है साफ़ सफाई, क्लीनिंग का वीडियो है। सब लोगों को यही रहता है कि दीदी आ, मतलब इतने शरीर के हेल्दी हैं तो क्या वो ऐसे सारे काम करती हैं। जी बिल्कुल दोस्तों, घर का सारा काम, बच्चे जो हैं स्कूल जाने वाले हैं, आजकल तो खैर स्कूल नहीं है बट ऑनलाइन स्टडी होती है तो बच्चे बिज़ी रहते हैं। दीदी के मैं बता दूं कि दो बेटे हैं, एक बेटी है। तो घर का सारा काम करने के साथ साथ वो अपनी एक छोटी सी दुकान जो है उसको रन करती हैं, तो बाड़ी में भी जाती हैं जैसे कि आप सभी जानते हैं। तो बहुत ही बहुत सारे काम जो दीदी है वो करती है, बहुत एक्टिव है, मैं बार-बार बता चुकी हूँ आप लोगों को। और जैसा कि मेरे एक दोस्त ने बोला था कि आप इनके हस्बैंड को भी साथ में दिखाएं, उनसे करें मतलब कि मिलवाएं। सो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि उनके जो हस्बैंड है वो कोई पंद्रह बीस दिन पहले कह लो या एक महीना पहले उनकी सर्जरी हुई थी, तो वो थोड़े से अभी थोड़ी सी रिकवरी हुई है, ठीक है, बट उतना उस हिसाब से नहीं है। तो वो अभी जब ठीक हो जाएंगे तो मैं आप लोगों के साथ मुलाकात करवा दूंगी। तो उसके बाद मैं आप लोगों से जो आपकी जो फरमाइश है वो मैं पूरी कर दूंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दीदी जो है दुकान के बाहर वाली साइड में झाड़ू लगा रही हैं, क्योंकि नौ बजे के आसपास जो है दुकान फिर खोल लेते हैं। तो इनकी जो दुकान है घर के आगे ही है। तो आप देख सकते हैं बच्चे भी जैसे जा रहे हैं तो वो भी देख रहे हैं कि यहाँ वीडियो बन रहा है। आम ये daily routine की वीडियो है और मैं उम्मीद भी करूँगी कि आप लोगों को ये पसंद आएगी। और एक तो मेरे दोस्त हैं जिन्होंने मुझे बोला है कि आप काउ मिल्किंग का वीडियो डालिए, बहुत बार ऐसे मैसेज वो करते हैं। तो मैं देखती हूँ कि काउ मिल्किंग का वीडियो मैं बना पाती हूँ कि नहीं, क्योंकि जो दीदी के पास काउ है उसने अभी दूध देना बंद कर दिया है, तो मेरे लिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है। तो यहाँ पर झाड़ू लगा लिया है दीदी ने, थोड़ा सा ये डाइनिंग टेबल की तरफ जो है इसमें झाड़ू लगा रही हैं। तो जो दीदी का घर है बिल्कुल गांव में है, लेकिन ज़्यादा बड़ा घर नहीं है, बंद बंद सा घर है, जैसे आम बड़े घर होते हैं गांव में खुले खुले, उस टाइप का दीदी का घर नहीं है। साथ में आप देख सकते हैं मशीन रखी हुई है, तो उसमें जो है कपड़े डाल रखे हैं। इधर दीदी झाड़ू लगा रही है, उधर कपड़े जो है मशीन जो चालू है।
तो कपड़े धुलाई हो जाएँगे, सारे काम जो है साथ साथ में किए जा रहे हैं। तो कपड़े धोने के बाद फिर वो कपड़े वगैरह छत पे डाल देंगी और फिर उसके बाद वो जो है दुकान पर बैठेंगी और फिर दोपहर का खाना जैसे तो तीनों टाइम जो है खाना भी बनाते हैं, बाड़ी में भी जाती हैं शाम को चार, साढ़े चार बजे घर का काम, दुकान। आप देख सकते हैं कि कितने सारे आ, काम है जो उनको अकेले को करने पड़ते हैं। तो यहाँ पर वो भी साथ ही घर के अंदर से ही इनकी जो है सीढ़ियाँ हैं, बाहर से नहीं हैं। तो छोटे छोटे काम इतने सारे हो जाते हैं कि जिसको संभालना देखने में नहीं लगता है कि हम इतना काम कर रहे हैं, इतना काम किया है, बट जब आप करते हो छोटे छोटे काम तो बहुत टाइम लग जाता है उसमें, पता नहीं चलता और आपको थकावट भी अच्छी खासी हो जाती है। और दीदी ने जो दुपट्टा लिया है ये मुझे बहुत सुंदर लग रहा है। तो अभी दीदी गई है छत के ऊपर, शायद सीढ़ियों के ऊपर भी वो झाड़ू लगा रही हैं, क्योंकि मैं बार बार बोलती हूँ कि दीदी जो है बहुत सफाई पसंद लेडी हैं, इनको काम जो है साफ़ सुथरा चाहिए, बहुत ये अपने घर को नीट एंड क्लीन रखती हैं। और अब झाड़ू लगाने के बाद ये कुछ कपड़े हैं जिनको दीदी अभी उठा रही है और ये छत के ऊपर सूखने डालेंगे। कुछ कर्टन्स वगैरह धुलाई किए हुए हैं और अभी मशीन चल रही है उसमें से और एक लॉट जो है वो डाल रखा है, तो इसको निकाल लिया था, थोड़ा ड्राई भी कर लिया था। सामने उनकी साथ में ही जो बेटी है वो भी काम कर रही है। तो यहाँ पर अब दीदी चली हैं, क्योंकि दीदी ने झाड़ू लगाया है तो बेटी जो है वो पोछा लगाने लगी हैं। तो अभी दीदी छत पर इन कपड़ों को सूखने डाल देंगी, क्योंकि आजकल सर्दियों की जो धूप है सभी को मालूम है कि इतनी ज़्यादा तीखी नहीं होती है। इतना काम दीदी करते हैं फिर भी उनका वेट जो है वो कम नहीं हो पाता है। वो भी कोशिश भी वो करती हैं कि उनका वेट कम हो जाए, बट नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले भी कुछ कपड़े सूखने डाल रखे हैं। ये चारपाई यहाँ परमानेंट ही अभी गर्मी सर्दियों में रहेगी, क्योंकि जब भी धूप वगैरह लेनी है तो छत के ऊपर आना होगा। और मैंने बताया था कि इन्होंने चूल्हा भी बनाया है और ये जल्दी ही मैं इनका जो है जो रोटी का एक टाइम का जो रूटीन है वो शेयर करूँगी छत के ऊपर चूल्हे के ऊपर रोटी बनाने की। सो दोस्तों, आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, अपने कमेंट कीजिएगा।
और जो मेरा कोई दोस्त नया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन को प्रेस करना ना भूलें। अगर आप बेल आइकन के बटन को प्रेस नहीं करोगे तो आपको मेरी जो न्यू वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेंगे। सो दोस्तों, आप ऐसे ही मेरे साथ बने रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अपनी जो सपोर्ट है मुझे हमेशा देते रहें। सो जल्द ही मैं मिलती हूँ आप लोगों को एक नए वीडियो, नए विलेज लाइफ के व्लॉग के साथ। या फिर एक दोस्त ने मुझे बोला था कि आप साड़ी का व्लॉग बना के डालिए, तो नेक्स्ट व्लॉग हो सकता है कि मेरा साड़ी वाला व्लॉग आए। सो आप मेरे साथ हमेशा बने रहना। सो अभी आप जो है म्यूज़िक के साथ वीडियो को एंजॉय करें। मिलती हूँ मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो के साथ।
내게로 와서 melt my heart 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼 Don't know what to say You are just like one spring day 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져 Something in my heart 이 맘 전하고 싶어 Then you be my valentine Sunny day you make my dream come true 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고.